आप सबको मेरा नमस्कार। मैं आप लोगों के साथ फिर से Ramaa Joshi, ज्योतिषी, reiki healer, vastu consultant, अंकशास्त्री और ऑरा रीडर। आपकी कुंडली में गुरु को आप कैसे समझें, कैसे लें, कैसे आप गुरु की एनर्जीज को ग्रहण करें, वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। पहले भी मैंने अपनी वीडियो जुपिटर के बारे में, Devguru बृहस्पति के बारे में बनाई हुई है, लेकिन इस वाली वीडियो में मैं कुछ आपको अलग तरीके से डिस्क्राइब करने वाली हूँ जुपिटर के बारे में। तो देखिए, हम जब भी बात करते हैं कुंडली की, शुभ ग्रहों की, तो सबसे पहले गुरु का नाम आता है। सबसे शुभ ग्रह हैं हमारी कुंडली के, हमारे जीवन की खुशियों से जुड़े हुए हैं, आशा से जुड़े हुए हैं, पॉजिटिविटी से जुड़े हुए हैं। गुरु का आशीर्वाद ही बहुत है। आप देखिए ना, जीवन में गुरु क्या महत्व रखता है। जो हमारे सद्गुण हैं, जो देव हैं, उनके भी गुरु, अच्छी फीलिंग्स, अच्छी बातें, उनके भी गुरु, उनको भी सही दिशा देने वाले। कितने इंपॉर्टेंस है। गुरु अगर लगन में होना तो कहते हैं सवा लाख दोषों का नाश हो जाता है। सवा लाख दोष कुंडली के वहीं खत्म हो जाते हैं। कहीं ना कहीं आपका काम जैसे कैसे बन जाएगा, रुकेगा नहीं कभी भी। वक्री गुरु होंगे तो भी बन जाएगा, नीच के बैठे होंगे तो भी बन जाएगा, नीच के वक्री होंगे तो भी बन जाएगा। किसी भी पोजीशन में गुरु होंगे आपके काम बनेंगे। जुपिटर तो जुपिटर ही है। वो प्रॉब्लम्स उनके किस राशि में बैठे हैं, किस भाव के स्वामी होके बैठे हैं, वो प्रॉब्लम्स तब आएगी जब उनकी दशा आएगी। लेकिन नॉर्मली आपकी लाइफ में वो एक पॉजिटिविटी और एक आशीर्वाद लेकर के आ जाएंगे। लगन में गुरु का बैठना मतलब एक आशीर्वाद हो गया आपके लिए, एक आशावादिता से जुड़े हैं, जीवन की खुशियों से जुड़े हैं। क्यों जुड़े हैं अब ये हम समझते हैं क्यों, क्योंकि गुरु जुड़े हैं परोपकार से, अच्छे कामों से, सेवा से, अच्छी वाली सेवा, अपने लाभ के बिना सोचे दूसरे के लिए कुछ करना, उस भाव से। गुरु सोचता नहीं है कि मैं क्यों कर रहा हूँ, एक उस चीज से देता है अपने शिष्यों को कि इनको मुझे देना है, ये सीखें। अपने आप को कभी भी नहीं ये सोचते कि मैं ये वाला ज्ञान मेरे पास ही रहे, ये मेरे शिष्यों को मिले। वो जाने, दूसरे की अज्ञानता को खत्म करके ज्ञान देता है गुरु, उनको ज्ञानी बनाता है, दृष्टिकोण को व्यापक करता है, अंधेरे में रोशनी ले आता है। वो प्रकाश है गुरु, वो ज्ञान है गुरु। जरूरी नहीं कि आप स्कूल में पढ़े हो, आपने शिक्षा ली हो, ये गुरु का ज्ञान आपके अंदर अपने आप भी हो सकता है। ये ज्ञान धीरे धीरे एक्सपीरियंस से आता है, आपकी अपनी क्वालिटीज से आता है, आप धीरे धीरे सीखते हैं। ये इंटरनल होता है जो आपके अंदर बैठा होता है। जब हम अच्छे काम करते हैं ना, उसके करने के बाद जब हमारे अंदर संतुष्टि आती है ना, वो संतुष्टि जुपिटर देता है।
इसीलिए आशा बनी रहती है। जब हम अच्छे काम करते हैं तो हमें पता होता है हम अच्छे कर्म कर रहे हैं तो हमारे साथ अच्छा होगा। एक अलग ही संतुष्टि, एक अलग ही ज्ञान, एक अलग ही सुकून देता है गुरु। वो जो हमें एक अच्छी मेहनत करने के बाद, अच्छे काम करने के बाद एक ब्लेसिंग्स है, एक आशीर्वाद है जीवन का गुरु। वो जो हमें इतना काम करने के बाद, अच्छा काम जब हम करते हैं तो हमको अंदर से कितनी आत्मतृप्ति होती है, उस तृप्ति का कोई मुकाबला ही नहीं है। जब आप कोई अच्छा काम करते हैं कितनी संतुष्टि होती है, कितना सुकून मिलता है। वो सुकून गुरु है, वो सुकून हमें जुपिटर देता है। तभी हमें जीवन में आशा रहती है। हम जितने अच्छे काम करें, हम जितना गुरु की आ, की तरह सोचें कि हमें लोगों को वो ज्ञान देना है, वो शिक्षा देनी है, वो बात बतानी है, वो दिशा देनी है, हमें कहीं ना कहीं सपोर्ट बननी है। जब हम किसी की सपोर्ट बनते हैं, जब हम किसी के लिए कुछ करते हैं, उसको ज्ञान देते हैं, हमें एक अलग ही आनंद मिलता है और वो आनंद गुरु है। वो आनंद हमें गुरु से मिलता है। ईमानदारी से मेहनत करने के बाद जो सुकून मिलता है वो गुरु है। हमारे अंदर की ईमानदारी है जुपिटर, हमारे अंदर की सच्चाई है जुपिटर। ज्ञान में बिल्कुल सच्चाई है। जब अंधेरा होता है तो हमें पता नहीं होता कौन सी चीज कहाँ पर है, हम डर रहे होते। ज्ञान का प्रकाश आता है, सारी चीजें साफ हो जाती हैं, कहीं भी कोई भी डाउट्स नहीं रहते। चेहरे पर एक सुकून होता है, हमें पता होता है क्या चीज कहाँ पर है, हमें क्या करना है, हमें कैसे करना है, जीवन में क्या दिशा लेनी है, हमें कहाँ जाना है। अंधेरा कमरा नहीं है, हमारे आगे सारी चीजें खुली होती है। एक अलग ही संतुष्टि होती है। वो अंदर की एक संतुष्टि, एक सात्विकता और एक गुणों से भरी हुई चीज है गुरु। जब आपके अंदर एक अलग ही संतुष्टि रहती है, आप किसी का छीनना नहीं चाहते, सिर्फ देना चाहते हैं। आपके अंदर अज्ञानता नहीं है। शिक्षा और ज्ञान दोनों अलग अलग चीजें हैं। आप बहुत बड़े शिक्षित हो सकते हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि आप ज्ञानी हो। आप अशिक्षित हो सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि आप बहुत ज्ञानी हो, आप परम ज्ञानी हो। आप देखिए ना, कबीर के आप दो दोहे देखिए, क्या उन्होंने शिक्षा ग्रहण की थी, कितना ज्ञान है, ज्ञान कितना ज्ञान है उनके दोहों में। और आप इसको कभी भी पढ़ाई लिखाई ये इन पदवियों से नहीं जोड़ सकते, ये इंटरनल होता है, आंतरिक होता है। आपके अंदर की सदाचारी, ईमानदारी, दूसरों के लिए काम करना, परोपकार, दूसरों को अच्छी भावना से देखना, एक संतुष्टि है गुरु जो इन चीजों के बाद ही आपके अंदर आती है। एक स्थिरता है गुरु।
बिल्कुल भी अस्थिरता नहीं है गुरु में। गुरु की क्या पर्सनालिटी है? जुपिटर है Devguru, मोटे और भारी शरीर वाले और भारीपन, जहां बैठ गए वहां बैठ गए, बहुत जल्दी उन्हें हिलना नहीं है, किसी भी चीज की गहराई तक जाना, वो उनकी पर्सनैलिटी है। बहुत जल्दी विचलित होना नहीं है। जब आप अच्छे काम करते हैं, जब आप परोपकार करते हैं, जब आप सदकर्म करते हैं, तो आप इतनी जल्दी हिलते नहीं, ना ही आप दुखों से घबराते, ना ही आप मेहनत से घबराते। एक अच्छे कामों के लिए मेहनत करने वाले हैं गुरु, अपने ज्ञान को हमेशा बढ़ाने वाले हैं, एक अलग ही संतुष्टि और एक अलग ही आत्मसम्मान से भरे हुए हैं। कहीं ना कहीं ईगो भी आ जाती है आपके अंदर, वो है जुपिटर। क्योंकि जब आप अच्छे काम कर रहे होते हैं, जब आप ईमानदारी से काम कर रहे होते हैं, जब आप कभी गलत रास्ते में जाते ही नहीं, तो आप कहीं ना कहीं आपके अंदर एक एक अहम भी आ जाता है, एक वो तत्व भी आ जाता है कि मैंने तो कभी कुछ किया ही नहीं, मेरे को कोई हिला के दिखाए, वो वाला अहम भी ले आते हैं गुरु। साथ में वो संतुष्टि भी लाते हैं। गुरु की महिमा अलग ही है, जो कि देव गुरु हैं, देवों के भी गुरु हैं, उनकी क्या महिमा होगी। पीला रंग है उनका, बड़ा रूप है उनका। तो आप देखिए कि हम जुपिटर को सिर्फ ज्ञान से जोड़ लेते हैं कि चलो खाली ज्ञान है, लेकिन सिर्फ ज्ञान नहीं है, अच्छी चीजें, अच्छे काम, परोपकार, सदकर्म, अच्छी बातें, सदाचारी, बड़ों की सेवा करना, वो सारी चीजें जो हमारे अंदर के एक पॉजिटिव विचार है, भाव है, संतुष्टि है, वो सब हम गुरु से लेते हैं, जुपिटर से लेते हैं। वो सब चीजें हमें जुपिटर से समझनी होती है अपनी कुंडली में। कहीं ना कहीं हम गुरु के उन्हीं चीजों में रह जाते हैं कि चलो ये आशा है, उम्मीद है, क्यों है, ये भी तो हमें समझना है। आखिर जीवन की आशा क्यों है हमारे गुरु, क्यों हमें जुपिटर जीवन की आशा से ही हम जोड़ते हैं? क्योंकि जब हम खुद ही अच्छे काम कर रहे हैं, सदकर्म कर रहे हैं, सदविचार है हमारे अंदर, परोपकार है, सेवा भावना है, हम दूसरों को गलत नहीं कर रहे, तो फिर हमारे साथ गलत कैसे होगा? फिर तो आशा ही होगी ना, फिर तो उम्मीद ही होगी। नकारात्मकता कहाँ आएगी? जब हम सदकर्मों में जुड़े होंगे तो हमारे आसपास अपने आप ही एक एक सकारात्मकता साथ चलेगी। लोग हमेशा हमारा साथ देंगे, लोग हमें समझेंगे, हम लोगों को समझेंगे, हमारा उनके साथ विचार, बातें बिल्कुल ही बदल जाएंगी, क्योंकि हमारी बातों में एक स्थिरता होगी, एक गहराई होगी। एक राशि में गुरु एक साल रहते हैं, बातों में आपकी गहराई होगी, स्टेबिलिटी होगी। शनि जितनी ज्यादा गहराई भी नहीं है, आप बहुत स्लो भी नहीं है, जितना होना चाहिए उतनी है। कहीं ना कहीं चीजों को अच्छे से देख के, परख के संभलना, उसके बाद ही कोई डिसीजन लेना, ज्ञान से किसी भी चीज को समझना, कहीं भी उसमें भावनाओं में नहीं अटकना।
पूरी तरीके से किसी चीज की हर पहलू को जांच कर लेने वाला है। सिर्फ शिक्षा से आप सब कुछ नहीं हासिल कर सकते, आपको अपने अंदर के ज्ञान को भी बढ़ाना है, आपको अपने अंदर के ज्ञान को भी महसूस करना है, आपको अपने अंदर के उस अच्छे व्यक्तित्व को महसूस करना है जो आपको जीवन में सिर्फ सदकर्म करने के लिए प्रेरित करता है, जो सच बोलने के लिए प्रेरित करता है, जो परोपकार करने के लिए प्रेरित करता है। वो भावनाएं जो अपने आप ही हमारे अंदर सदविचारों के रूप में दिखाई देती है, वो सब जुपिटर है। हमारी कुंडली के जुपिटर बहुत गहरे हैं। हम जितना उनके बारे में जानेंगे उतना ही हम समझ पाएंगे कि क्यों जुपिटर की दृष्टि इतनी इंपॉर्टेंट होती है। उनकी पांचवी दृष्टि भी होती है, सातवीं भी और नौवीं भी। अब उनकी पांचवी दृष्टि होती है एक संतान, पंचम भाव संतान का भाव है, एक संतान वाली, एक अपने शिष्य वाली दृष्टि होती है। वो जिस भी भाव पे पड़ती है वहां बिल्कुल हमें ब्लेसिंग्स मिलने लग जाती हैं, वो बली होने लग जाते हैं। और फिर उनकी सातवीं दृष्टि तो है ही प्रोटेक्शन वाली, पॉजिटिविटी वाली, और नौवीं दृष्टि भी उनकी गुरु की ही दृष्टि है पूरी तरीके से, कि वहां वो थोड़े से कड़क है, ये ज्ञान लेना है, ऐसा करना है। कुंडली में तीन भावों को तो गुरु ठीक ही कर देते हैं। अब जिस भाव में बैठते हैं कहीं ना कहीं वो ईगो, घमंड जो उनके अंदर का है वो उस भाव को खराब भी करता है, लेकिन वो ज्ञान उस भाव से जुड़ी हुई ज्यादा चीजें भी दे देगा, ज्यादा वो भी दे देगा कि मैं ये हूँ, मैं वो हूँ। फिर कहीं ना कहीं आप दूसरों की नहीं सुनते उस जिस भी भाव में बैठे होते हैं, तो फिर क्या होता है, वो अहम आ जाता है, तो वो उस चीज का लॉस भी करता है, क्योंकि आपको दूसरों की भी सुननी होती है। गुरु कहेगा मैं क्यों किसी की सुनूंगा, मुझे क्या जरूरत है, मैं तो स्वयं स्वयं गुरु हूँ, मैं दूसरों को ज्ञान देता हूँ। लगन में बैठा होगा तो कहीं ना कहीं ये भाव भी दे देगा, तो वो चीजें कभी कभी नुकसान भी कर देती हैं, अहम भी दे देती हैं। ये उसका कहीं ना कहीं उस भाव का आप कहो कि नाश भी हो जाता है, लेकिन उसके बाद भी गुरु सपोर्ट तो करता ही है ना। जब गुरु स्वयं वहां विराजमान है तो कैसे पूरी तरीके से नेगेटिविटी देंगे। हाँ, वो अहम दे देते हैं, दूसरों से ग्रहण नहीं करने देते उन चीजों को। अगर पंचम भाव में है तो आप दूसरों से शिक्षा को ग्रहण नहीं करोगे, आपको लगेगा मेरी जो नॉलेज है वही ज्यादा, लेकिन एक्चुअल में गुरु आपको वो ग्रोथ भी देते हैं। लगन में होंगे तो एक्चुअल में आपकी पर्सनालिटी में वो चीजें होंगी कि आप कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा प्रखर होंगे, आप चीजों को ज्यादा गहराई से समझ पाएंगे, ज्ञान से समझ पाएंगे। इंट्यूशन वाला भाव, पंचम भाव, उसमें भी दृष्टि जा रही है, सप्तम में जा रही है, आप अपने साथ वाले लोगों को सपोर्ट करेंगे, नवम में जा रही है, पिता को भी करेंगे, आपके भाग्य को भी सपोर्ट करेंगे। वो चीजें आपके अंदर होती हैं, तभी तो अहम आता है, यूं ही अहम नहीं आ जाता है जब वो क्वालिटीज नहीं होती है।
तो गुरु हमारी कुंडली के बड़े ही शुभ ग्रह हैं। अगर उनकी वो पॉजिटिविटी ना हो, वो परोपकार वाली भावना ना हो, वो सच्चाई ना हो, वो जीवन में वो चीजें ना हो दूसरों के लिए करने के लिए, तो फिर जीवन में क्या मिलेगा? कुछ भी नहीं मिलेगा। हम कहीं भी कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकते। तो ये हमें ये आशीर्वाद गुरु का चाहिए। और कुंडली में गुरु की प्लेसमेंट, जुपिटर की प्लेसमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। कहाँ जुपिटर बैठे हैं, किस राशि में बैठे हैं, किस भाव के स्वामी होकर के बैठे हैं, तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उनकी दृष्टि शुभ तो करेगी करेगी। जो उनकी नैसर्गिक क्वालिटीज है वो उनकी रहेंगी रहेंगी, चाहे वो अष्टमेश हो, वो नहीं निकलेंगी जो उनके अंदर की क्वालिटीज हैं, क्योंकि दो राशि उनकी रहेगी। हो सकता है एक अष्टम में एक दूसरी अच्छे भाव में आ जाए, तो वो अपनी पॉजिटिविटी को देने से बाज आने वाले नहीं हैं। उन्होंने अपनी सकारात्मकता, आशावादिता और एक अच्छाई आपको जीवन में देनी ही देनी है। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो देखकर आपको बहुत सारी चीजें जुपिटर के बारे में समझ में आई होंगी। बहुत बहुत धन्यवाद मेरी ये वीडियो देखने के लिए, और ऐसे ही जुड़े रहिए मेरे साथ। अगर आप जानना चाहते हैं लॉजिकल वे में ज्योतिष को, रेकी को, वास्तु, अंकशास्त्र, आपके ऑरे के बारे में, तो बिल्कुल मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो कैसी लगी कमेंट जरूर कीजिएगा, लाइक करिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है। ऐसी बहुत सारी चीजें मैं लाऊंगी आपके लिए। मुझसे कुंडली दिखाना चाहते हैं तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं मेरे नाइन सिक्स फाइव फोर वाले नंबर में, वही मैं इसमें दे रही हूँ, दूसरा नंबर मेरा बंद है। और आप अगर रेकी करवाना चाहते हैं, रेकी सीखना चाहते हैं, उसके लिए भी आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। ऐसे ही जुड़े रहिए, बहुत सारी चीजों के साथ मैं आपके लिए आती रहूंगी। तब तक आप अपना सम्मान कीजिए, ज्योतिष का सम्मान कीजिए और ज्योतिषियों का सम्मान कीजिए। मैं Ramaa Joshi, प्रणाम।